राम राम भाई सभी साथियों को, जितने भी अपने हरियाणा सीईटी मेंस की तैयारी करने वाले भाई बहन सभी को राम राम। हरियाणा सीईटी मेंस को लेकर आप सभी को पता है, हमारे ग्रुप नंबर छप्पन और सत्तावन का जो एग्ज़ाम है वो पाँच और छः अगस्त को होने वाला है। लेकिन आप सभी के दिमाग में एक ही प्रश्न घूम रहा है कि Admit Card है वो कब तक आएंगे, क्योंकि सभी को जल्दी है कि मेरा Admit Card जो है वो कहाँ पर आता है, किस डिस्ट्रिक्ट में आता है, क्योंकि माइंड में चीज़ें घूमती हैं कि मेरा Admit Card आएगा फिर नहीं आएगा, क्या आएगा क्या नहीं आएगा, तो बहुत सारे सवाल घूमते हैं। तो उनका एक ही जवाब है। अभी एक सुबह मैंने एक वीडियो बनाई थी, आपने देखी भी होगी, नहीं देखी तो देख भी लीजिएगा, क्योंकि आज कोर्ट में दो सुनवाई है हरियाणा सीईटी को लेकर। तो यहाँ पर दोनों सुनवाई मैंने दिखा भी दी थी, कौन-कौन से केस हैं, कितने नंबर पर लगे हुए हैं, कौन से कोर्ट रूम में है, क्या उनका मैटर है। तो वो मैटर जो है वो 11 या 12 बजे तक वो केस की सुनवाई हो जाएगी। जैसे ही 11-12 बजे तक सुनवाई हो जाएगी, उसके बाद में वो केस तो वैसे अर्जेंट में है, लेकिन उसके ऊपर अगर केस को या तो डिसमिस कर दिया जाएगा या फिर उस पर नेक्स्ट डेट मिलती है या फिर कुछ और एक्शन लेते हैं, तो उसी अकॉर्डिंग शाम तक आप ये उम्मीद कर सकते हो कि आज शाम तक ग्रुप नंबर छप्पन के जो Admit Card हैं वो आ सकते हैं। 99% चांस है कि आज ग्रुप नंबर छप्पन के Admit Card जो हैं वो जारी हो जाएंगे। ग्रुप नंबर सत्तावन के जो Admit Card हैं वो भाई कल शाम तक मतलब आपको देखने को मिलेंगे। आज शाम तक शायद ग्रुप नंबर सत्तावन की जो है वो अलग से दोबारा भी कट ऑफ आ जाए, क्योंकि कुछ चीज़ें चेंज हुई हैं, तो वो साथ मतलब आज शाम तक या फिर थोड़ी बहुत देर में ही आपको देखने को मिल जाए। ग्रुप नंबर सत्तावन की कट ऑफ भी थोड़ी जारी होगी, लेकिन ग्रुप नंबर छप्पन जो है ना, ग्रुप नंबर छप्पन की अगर मैं बात करूं तो आज शाम तक आप ये मान लीजिए आठ नौ बजे से पहले पहले ही आपको Admit Card देखने को मिल सकते हैं। 99% चांस है कि आज ही Admit Card आ जाएंगे। अगर आज किसी वजह से नहीं आ पाते हैं तो कल तो कोई भी नहीं रोक सकता, कल तो Admit Card आने ही आने हैं, लेकिन आज ही आ जाएंगे, इतना आप यकीन रखो। ग्रुप नंबर छप्पन के Admit Card जो हैं वो आज देर शाम तक जो है वो आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आज क्या केस का भी बता बता दूंगा मैं आपको, बारह बजे के आसपास जो है इनकी सुनवाई हो जाएगी। क्या रहता है क्या नहीं रहता है, क्या रिस्पॉन्स मिलता है, डिसमिस होता है, नेक्स्ट डेट मिलती है या फिर कुछ और डिसीजन आता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा जैसे ही कोर्ट केस का जो भी ऑर्डर वहाँ पे निकलेगा। ठीक है, तो बाकी वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much, have a nice day and good luck.